दोस्तों अदानी ग्रुप की बात करें तो आज बहुत ही खराब दिन दिखाई दे रहा है अदानी ग्रुप के लिए। सभी शेयरों में जबरदस्त गिरावट है। दस शेयरों में से सिर्फ एक शेयर में थोड़ी सी आपको तेजी दिखाई देगी और लग रहा है कि वो भी फिर से रेड होने की तैयारी कर रहा है। और इसके पीछे वजह है अदानी ग्रुप की तरफ से लिया गया एक बहुत बड़ा डिसीजन। यहाँ पे देख सकते हो हिंडनबर्ग ने जो यहाँ पे कारनामा किया उसके बाद में अदानी ग्रुप की आप देख सकते हो एक के बाद एक कंडीशन खराब होती जा रही है और काफ़ी ज़्यादा उनको प्रॉब्लम हो रही है। और इसके बीच में अब अदानी ग्रुप ने किया है बहुत बड़ा फैसला। क्या है वो फैसला और उसके क्या परिणाम हो सकते हैं, जानने की कोशिश करेंगे। इस तरफ एन एस ई ने भी अपनी तरफ से क्लेरिफिकेशन दे दिया क्योंकि उस पर ब्लेम लगे थे कि उन्होंने क्यों ए एस एम लिस्ट से बाहर किया अदानी ग्रुप के शेयरों को। तो एन एस ई की तरफ से जो यहाँ पे जानकारी दी उसको भी हम शेयर करने वाले। इसके अलावा अगर आप देखें तो बहुत सारी दूसरी अपडेट भी है जिनको एक एक करके डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे आने वाले समय में अदानी ग्रुप में क्या सिचुएशन बनने वाली है और क्या इस समय अदानी ग्रुप से हमें दूर हो जाना चाहिए या फिर इस समय खरीदारी का मौका बन रहा है। इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर हम अदानी ग्रुप के शेयरों की बात करें तो अदानी विलमार लिमिटेड अभी लगभग बारह बजे के आसपास का टाइम है, फोर हंड्रेड फोर्टीन के आसपास है, three point one two percent की भारी गिरावट के साथ में ट्रेड कर रहा है। आप ये देख सकते हो बाजार खुलते ही यहाँ पे गिरावट का माहौल बना हुआ है। अदानी पावर की बात करें स्टॉक एक सौ इक्यानवे पर है, four point four five percent की भारी गिरावट है, लोअर सर्किट लगने की पूरी यहाँ पे संभावना बनी हुई है। अब अदानी टोटल गैस की बात करें तो आठ सौ पचपन पर स्टॉक है और यहाँ पर भी four point six six percent की भारी गिरावट है। तो यह तो आप देख सकते हो कि आज अदानी ग्रुप के सभी शेयरों में ज़बरदस्त गिरावट का माहौल बना हुआ है। अदानी ट्रांसमिशन की बात करें तो फिलहाल एक हज़ार दस के आसपास है, one point one three percent की भारी गिरावट है। ए सी सी सीमेंट की बात करें तो एक हज़ार छह सौ इक्यानवे के स्तर पे two point two eight percent की बड़ी गिरावट है। अंबुजा सीमेंट की बात करें तो तीन सौ छियासठ के स्तर पे three point two nine percent की भारी गिरावट है। और एन डी टी वी की बात करें तो दो सौ एक पर स्टॉक, जहां पे two point seven three percent की बड़ी गिरावट यहां पर भी बनी हुई है और ये काफ़ी वीक लग रहा है स्टॉक। इसके अलावा Adani ports and special economic zone की बात करें तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी थ्री पर स्टॉक है, two point five one percent की यहाँ पर भी काफ़ी बड़ी गिरावट है। अगर हम बात करें अदानी इंटरप्राइजेस की तो one thousand seven hundred ninety seven के स्तर पे four point one nine percent की काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर भी दिखाई दे रही है। अदानी ग्रीन एनर्जी ये अकेला स्टॉक है जो फिलहाल थोड़ा सा आपको ग्रीन होता हुआ दिखाई देगा, एट हंड्रेड ट्वेंटी फाइव के आसपास स्टॉक है और one point zero seven percent की तेजी देखने को मिल रही है। वैसे आप देख सकते हो ये भी खुला निगेटिव था लेकिन उसके बाद में कुछ यहाँ पे पॉजिटिव दम दिखाई दिया और ये थोड़ा सा स्टॉक अभी ग्रीन है, लेकिन बाजार की सिचुएशन बिगड़ी तो यहाँ पे और गिरावट हो सकती है। सबसे बड़ी बात है कि अदानी ग्रुप में जिस तरह से गिरावट बनी हुई है और इसके अलावा यू एस मार्केट में जो गिरावट बनी थी फ्राइडे के दिन, उसका नतीजा है कि बाजार में भी काफ़ी बड़ी गिरावट है, लगभग सेंसेक्स में भी साढ़े सात सौ पॉइंट की भारी गिरावट है। तो ये दोनों मिले जुले जो रीजन है उसकी वजह से यहाँ पे माहौल गिरावट का बना हुआ है। अब ये जो गिरावट हुई इसके पीछे जो सबसे बड़ी वजह बनी कि अदानी ग्रुप ने thirty four thousand nine hundred crore rupees का एक बड़ा प्रोजेक्ट जो पेट्रोकेमिकल प्रोजेक्ट था इनका गुजरात में शुरू होने वाला था उसको रोक दिया है।
तो यहाँ पे देख सकते हो कि एक मिलियन टन सालाना ग्रीन पी वी सी प्रोजेक्ट बनाने की ये जो बड़ी एक प्रोडक्ट बनाने की इनकी जो कंपनी का जो प्रोजेक्ट था इसको रोक दिया गया है। और जो इनके वेंडर्स हैं, सप्लायर, उन सबको कहा है कि अभी इस समय सारी की सारी गतिविधियाँ रोक दे, इसका सबको मेल भेज दिया गया है। तो ये देख सकते हो कि मेल में Mundra Petrochem limited green P V C project के लिए अगले नोटिस तक सभी एक्टिविटीज़ को रोकने को कहा गया है। यानी एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो रोक दिया गया है और इसके पीछे वजह बनी है हिंडनबर्ग की रिपोर्ट। हिंडनबर्ग ने यहाँ पे बहुत बड़ा डेंट लगाया है अदानी ग्रुप को और आप देख सकते हो कि काफ़ी प्रोजेक्ट हो इनको इस समय डिले करने पड़ रहे हैं या रोकने पड़ रहे हैं और इसी ने पूरा बाजार का माहौल भी बिगाड़ दिया है। अब यहाँ पे जैसे कि एन एस ई के ऊपर इल्ज़ाम लगाए थे कि उन्होंने अदानी ग्रुप के शेयरों को ए एस एम लिस्ट से बाहर क्यों किया, क्योंकि पिछले दिनों ही अब देखें तो अदानी विलमार, अदानी पावर और अदानी इंटरप्राइजेस को ए एस एम लिस्ट से बाहर किया गया था। इसके अलावा देखें तो अदानी ग्रीन और यहाँ पे एन डी टी वी को स्टेज टू से स्टेज वन में लाया था। तो इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठाए जा रहे थे विपक्ष की तरफ से, खास करके कहा जा रहा था कि एन एस ई ऐसा स्टेप क्यों उठा रहा है जबकि अभी भी बहुत सारी वर्ल्ड की जो एजेंसी है वो निगरानी में रखे हुए है अदानी ग्रुप को। तो यहाँ पे एन एस ई ने एक बड़ा जवाब दे दिया है। एन एस ई की तरफ से यहाँ पे बिल्कुल क्लियर किया गया है कि किसी भी इंसान के कहने से यहाँ पे कोई डिसीजन लिया नहीं जाता है, उनके कहने से ए एस एम लिस्ट में कोई बदलाव नहीं होता है। ये सारा का सारा एक प्रोसेस है, उसके हिसाब से ही काम होता है और इसीलिए ये जो इंडेक्स के अंदर बदलाव होता है उसके पीछे एक बहुत बड़ा मैकेनिज्म काम करता है और इसीलिए यहाँ पे जो इल्ज़ाम लगाया गया वो पूरी तरह से बेसलेस है और उनका यहाँ पे कोई वजूद नहीं है। जो इल्ज़ाम लगाया उसको मानने को हम तैयार नहीं है। और एन एस ई ने इस तरह से क्लेरिफिकेशन दे दिया गया है कि जो भी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो बिल्कुल गलत है और हम पारदर्शी तरीके से काम करते हैं। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है। अदानी ग्रुप अपने one point one five billion dollar के जो फॉरेन बॉन्ड्स है वो रीफाइनेंस करने जा रहे हैं और इसके लिए प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से वो रीफाइनेंस करेंगे। तो यहाँ पे देखिए अदानी ग्रीन एनर्जी और अदानी पोर्ट्स लिमिटेड के लिए वाया प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से जो इन्होंने जो बॉन्ड्स है, जो फॉरेन बॉन्ड्स, उसका जो है वापस रीफाइनेंस करने की यानी तैयारी कर ली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि अदानी ग्रुप ने दो यहाँ पे बॉन्ड्स जो इन्होंने है वो उसको रीफाइनेंस करने की तैयारी की, जिसमें आप देखो पाँच सौ मिलियन डॉलर्स के और इसके अलावा छह सौ मिलियन डॉलर्स के जो बॉन्ड्स है उसको फिर से रीफाइनेंस करने जा रही है कंपनी। तो यहाँ पे देखो प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से एक लंबे पीरियड के लिए यानी इसकी जो मैच्योरिटी या थर्टी ईयर्स तक की करके यहाँ पे ये बॉन्ड्स है जो रीफाइनेंस करने की तैयारी कर रहे हैं। तो यहाँ पे अदानी ग्रुप ने अब ठान लिया है कि जो बॉन्ड्स है जो ये अभी आने वाले समय जो मैच्योर होने वाले हैं उनको रीफाइनेंस किया जाए ताकि आने वाले समय जो टेंशन खत्म हो और बिजनेस को आसानी से आगे बढ़ाया जा सके। तो जो पार्टियां यहाँ पे तैयार है उनके साथ में रीफाइनेंस की एक्टिविटीज़ को पूरी किया जाएगा और उसके बाद में इस कारोबार को शांति से आगे बढ़ाया जा सकता है, इसलिए ये बड़ा एक डिसीजन लिया गया है। यहाँ पे देख सकते हो कि एक और सात सौ पचास मिलियन डॉलर की एक बॉन्ड जो फैसिलिटीज़ है इनकी ग्रीन्स की वो अगले साल ड्यू होने वाली है और इसके लिए भी इन्होंने अब यहाँ पे तैयारी कर ली है कि किस तरह से इनसे ये जो फंड है इस फंड को फिर से रीफाइनेंस के माध्यम से इसको आगे बढ़ाया जाए ताकि आने वाले समय में किसी प्रकार की कोई चिंता न रहे। तो काफ़ी बड़ा प्लान बनाया और यहाँ पे प्राइवेट प्लेसमेंट के माध्यम से इनको रीफाइनेंस किया जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हो कि लगातार लोकसभा और राज्यसभा में सवाल उठ रहे हैं और यहाँ पे देख सकते हो कि राज्यसभा में देखें तो यहाँ पे पार्लियामेंट में और यहाँ पे बजट सेशन के दौरान भी देखें तो लगातार है जो इसके ऊपर सवाल उठे। और प्रमोद तिवारी जो एम पी है कांग्रेस के, उन्होंने कहा है कि एक नोटिस दिया है दो सौ सरसठ रूल्स के तहत और वो चाहते हैं कि जे पी सी का गठन किया जाए और अदानी ग्रुप के मामले में यहाँ पे डिस्कशन किया जाए राज्यसभा में। तो यहाँ पे देख सकते हो कि सरकार कोशिश कर रही है कि इस मामले को साइड में किया जाए, लेकिन विपक्ष चाहता है कि जे पी सी बने ही बने, जबकि सरकार का कहना है कि ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी बना दी है, वो अपनी जांच रिपोर्ट देगी, उसके बाद में क्या करना आगे देखा जाएगा। फिलहाल उनके हिसाब से विश्वास करना चाहिए सुप्रीम कोर्ट की कमेटी पे, लेकिन कांग्रेस मानने को तैयार नहीं, उनको कहना है कि जे पी सी बनानी ही होगी और इसीलिए देखें तो लोकसभा और राज्यसभा का कामकाज भी नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि एक बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, जैसे कि यहाँ पे क्रेडिट सुइस अब फिलहाल डूबने की कगार पर है और आप देख सकते हो कि वही क्रेडिट सुइस है जिसने जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट निकल गई उसके बाद में अदानी ग्रुप के ऊपर एक बड़ा जुल्म ढाया था और क्रेडिट सुइस ने कहा था कि हम अदानी ग्रुप के शेयरों की वैल्यू को जीरो कर रहे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि बॉन्ड्स के बदले में मार्जिन लेने पे रोक लगा दी थी और एक तरह से देखें तो अदानी ग्रुप के जो बॉन्ड्स की वैल्यू को जीरो कर दिया था। अब वही क्रेडिट सुइस है जो खुद डूबने की कगार कगार पर आ चुका है। तो आप ये देख ही सकते हो कि यहाँ पे इल्जाम लगाए जा रहे थे अदानी ग्रुप पे, लेकिन क्रेडिट सुइस खुद की हालत खराब हो गई है। अब वो पूरी तरह से यहाँ पे देखें तो कौन उसको संभालने को लिए आने वाला है उसके ऊपर डिपेंड है और आज ये फैसला होगा कि क्रेडिट सुइस को किस तरह से बचाया जाएगा। लेकिन आप देख सकते हो कि अदानी ग्रुप तो अभी भी काम कर रहा है, लेकिन क्रेडिट सुइस की खुद की कंडीशन खराब हो गई है और इसीलिए ब्लेम लगाने के पहले विचार करना चाहिए। एक हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के दम पे पूरे इतने बड़े साम्राज्य को यहाँ पे हिलाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अदानी ग्रुप अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है। आने वाले समय इसके पॉजिटिव नतीजे देखने को मिलेंगे, लेकिन जिस तरह से एक बड़ा झटका लगा और एक बड़ा प्रोजेक्ट इनको बंद करना पड़ा, उसका नतीजा देखने को मिला कि आज अदानी ग्रुप के शेयरों में काफ़ी बड़ी गिरावट है। इसलिए हमें वेट करना होगा आगे क्या संभावना बनती है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.